Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है बेटा आज की हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास में। ये होगी आपकी फर्स्ट ऑफ AUGUST की CURRENT AFFAIRS की class. And my dear friends, हम एक गैप के बाद फिर से स्टार्ट कर रहे हैं CURRENT AFFAIRS की क्लास। कुछ बच्चों का बीच में मेरे पास मैसेज आया, स्पेशली पेड बच्चों का जो हमारे पेड कोर्स से जुड़े हुए हैं, कि सर ना तो अब यूट्यूब पे वीडियोस आ रही हैं करंट की और ना ही पेड में कुछ मिल पा रहा है करंट से रिलेटेड। तो मैं उन्हें बता दूं बेटा, बिल्कुल भी परेशान ना हो। जिस दिन नोटिफिकेशन आएगी उस दिन से लेके और पिछले आठ महीने महीने तक का जो कंटेंट होगा आपका CURRENT AFFAIRS का, वो पेड कोर्स में डाल दिया जाएगा। ठीक है, बाकी बच्चे यहाँ पे जो हमारे साथ पेड कोर्स में नहीं है वो यहाँ पे देख सकते हैं। एक और चीज़ हम आज से स्टार्ट कर रहे हैं कि जो आपकी ये CURRENT AFFAIRS की वीडियो हुआ करेगी, इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे डेली मिल जाया करेगी। ठीक है, और उस टेलीग्राम चैनल पे आपको करना क्या है, आपको सिंपली वहां पे इसकी एक्सप्लेनेशन पढ़नी है, क्योंकि अब से हम वीडियोस में आपको एक्सप्लेनेशन नहीं देंगे, हम आपके साथ क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसका आंसर बताएंगे। इससे क्या होगा, हमारी CURRENT AFFAIRS की वीडियो चार से पांच मिनट तक की रह जाएगी, बाकी जो आपको एक्सप्लेनेशन है बच्चे वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, आप वहां से जाके पढ़ सकते हैं। और ये चीज कैसी रहेगी इसको कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है ना, कमेंट करके नीचे जरूर बताइएगा कि इसको हम कंटिन्यू करें या नहीं। आज का ऐसे रखते हैं। चलिए फर्स्ट ऑफ AUGUST का स्टार्ट करते हैं। Which Indian has been made as the chief economist of the World Bank recently? हाल ही में किस भारतीय को विश्व बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नामित किया गया है? And he is Indermit Gill. नाम याद रखेंगे बच्चे, इंद्रमीत गिल जो है आपके चीफ इकोनॉमिस्ट होंगे वर्ल्ड बैंक के। ठीक है, देखिए यहां पे जो है आपको एक्सप्लेनेशन मिल रही है, अब इसकी पीडीएफ आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। तो जिन बच्चों ने नहीं अभी तक फॉलो किया टेलीग्राम पे हमारे चैनल को, वो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएं और फॉलो कर लें, क्योंकि इसकी एक्सप्लेनेशन मैं देता हूं वो लंबा हो जाता है। तो यहाँ पे सिर्फ आंसर करेंगे, एक्सप्लेनेशन आप टेलीग्राम से जाके पढ़ सकते हैं। चलिए question number two, which country has recently announced to host the women's ODI World Cup 2025? किस देश ने हाल ही में 2025 में महिला एक दिवसीय विश्व कप की मेजबानी करने की घोषणा की है? और ये हम हैं, इंडिया है, ध्यान रखेंगे 2025 महिला ओडीआई विश्व कप। ठीक है, एक्सप्लेनेशन आपको नीचे टेलीग्राम में। Question number three, who has been appointed as the new title sponsor of BCCI? हाल ही में किसे बीसीसीआई का नया टाइटल प्रायोजक स्पॉन्सर नियुक्त किया गया है? पहले अगर पता हो आपको पेटीएम था, पेटीएम को रिप्लेस कर अब होगा आपका मास्टर कार्ड। ओके, बीसीसीआई का स्पॉन्सर बदला गया है, किसे अपॉइंट किया गया है?
मास्टर कार्ड को अपॉइंट किया गया है। Question number 4, which state government will host the 36 national games 2022? 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 की मेजबानी कौन सा राज्य कर रहा है? ये कर रहे हैं बेटा गुजरात। इससे पहले जो 35वें हुए थे 2015 में केरला में हुए थे। कहाँ हुए थे? केरला में, ये याद रखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद अब 2022 में इस बार गुजरात में होने हैं 36वें national games. Question number 5, which state government has recently started family doctor pilot project? किस राज्य सरकार ने हाल ही में फैमिली डॉक्टर पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है? और ये स्टार्ट किया गया बेटा आंध्र प्रदेश में। नाम या, याद रखेंगे आप, फैमिली डॉक्टर पायलट। अब ये है क्या, ये आप नीचे जाके टेलीग्राम को फॉलो कीजिए, वहां पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, आप पढ़ सकते हैं। Question number 6, which Indian state has recently established district climate change mission? हाल ही में किस भारतीय राज्य ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की है? और ये की गई है बेटा तमिलनाडु में, ठीक है ना। जिला 38 के 38 जितने वहां पे जिले हैं सभी 38 जिलों में ये, अ, डिस्ट्रिक्ट क्लाइमेट चेंज मिशन जो है एस्टेब्लिश किया गया है by Tamil Nadu government. Question number 7, recently which states district Burhanpur has become the country's first Har Ghar Jal certified district? हाल ही में किस राज्य का जिला बुरहानपुर देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला बन गया है? और ये है बेटा मध्य प्रदेश का। जो आपका बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट है, जिला है बुरहानपुर, ये मध्य प्रदेश में पड़ता है और ये पहला देश का ऐसा जिला बन गया है जिसको प्रमाणित किया गया है हर घर जल से, ठीक है। Question number next, question number, question number 8 है ना, yes. Question number 8 is who has been appointed as the new CEO of Vodafone Idea recently? आप सबको पता होगा कि वोडाफोन और आइडिया का एक मर्ज हुआ था कुछ टाइम पहले। अब वोडाफोन आइडिया एक कंपनी है। हाल ही में वोडाफोन आइडिया, आइडिया के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और ये है आपके अक्षय मुंद्रा, ठीक है जी। अक्षय मुंद्रा आपके नए सीईओ होंगे वोडाफोन आइडिया के। Question number next, question number 9, who has recently won the 2022 that's mean 2022 French Grand Prix title? हाल ही में 2022 फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब किसने अपने नाम किया है? ये हैं आपके मैक्स वर्स्टेपन। ओके जी, ये कहाँ के हैं ये आपको पता लग जाएगा जब आप एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 10 पे जाते हैं, last question, very easy question, सबको पता होगा। Which medal has been won by Neeraj Chopra in javelin throw event in world athletics recently? हाल ही में विश्व एथलेटिक्स में भाला फेंक स्पर्धा में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक अपने नाम किया? बेटा सिल्वर मेडल जो है जीता है।
एंड इसी वजह से यहाँ पे इनको फिफ्थ या सिक्स्थ राउंड में कुछ खिंचाव आया था, स्ट्रेन आया था इनकी थाई में, उसकी वजह से जो कॉमनवेल्थ अब चल रहा है उसमें ये पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं। कॉमनवेल्थ के ख़त्म होते ही बच्चे एक पूरी वीडियो मैं कॉमनवेल्थ पे लेके आऊँगा जिसमें जितने भी हमारे मेडल्स रहेंगे, क्या टेली में हमारा रहा है, सारी चीज़ें वो बताऊंगा। एंड आज का जो तरीका था वो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हम इसे कंटिन्यू रख सकते हैं या आपको एक्सप्लेनेशन वीडियो में ही लेनी है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि अगर यहाँ पे ऐसे करते हैं तो ज़्यादा बेटर है। आप टेलीग्राम में जाके अपने हिसाब से फिर एक्सप्लेनेशन ले सकते हैं, और अगर आप ऐसे करेंगे तो टेलीग्राम में मैं फिर दोनों में एक्सप्लेनेशन देने में ज़्यादा कंफर्टेबल रहूँगा। मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको दे दिया करूँगा। आज तो हिंदी में मिलेगी आपको, अगली क्लास से मैं उसको इंग्लिश में भी कन्वर्ट कर दिया करूँगा, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे को बताइएगा। That's it and welcome back in your current affair session. और आज रात नौ बजे आपको ईवीएस, आप एनसीईआरटी बुक से ईवीएस कैसे पढ़ेंगे, चैप्टर कौन-कौन से, कौन-कौन सी क्लास के, वो नौ बजे ज़रूर देखिएगा। अगर आप खुद तैयारी कर रहे हैं, अगर आप हमारे कोर्स से जुड़े हैं बेटा, फिर भी देखिएगा, एक रिवीजन का मौका आपको भी लगेगा कि हाँ ये ये चैप्टर है, कोर्स से मैंने पूरी तैयारी कर ली, हैंड रिटन नोट्स मेरे बन गए हैं, तो मेरी पचासी से नब्बे परसेंट तैयारी हो गई है। तो वो जो दस परसेंट का बचेगा आपका, वो हंड्रेड परसेंट में तब्दील हो जाएगा जब आप कोई चीज़ दोबारा से वहाँ पढ़ेंगे, ठीक है जी। चलिए bye everyone, take care, God bless you all.